इस वक्त की दोस्तों तमाम बेहद बड़ी खबरें, मुख्य समाचार आप लोगों के लिए लेकर के आए हैं, जहां पर एक एक करके चलेंगे तमाम बेहद बड़ी खबरें, मुख्य समाचार आप तक आगे इसी वीडियो के माध्यम से पहुंचाएंगे, इसलिए लगातार हमारे साथ आगे इसी वीडियो में बने रहिएगा। सभी बड़ी खबरें, मुख्य समाचार जानना आप सभी लोगों के लिए बेहद ही जरूरी है। तो वहीं दोस्तों खबरों की तरफ बढ़ने से पहले अगर आप लोग भी राहुल गांधी और इंडिया गठबंधन के समर्थन में खड़े हैं तो अभी इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिएगा, हैशटैग वी सपोर्ट इंडिया। दरअसल दोस्तों पहली बड़ी खबर की तरफ बढ़ते हैं। आज घोसी सहित कई सीटों पर हुए उपचुनाव के नतीजे होंगे जारी, उससे पहले ही जनता ने अपना रुख यहां पर बता दिया है। अखिलेश यादव का ट्वीट, जनमत का दिया सच का परिणाम तो आ गया, सत्ताधारियों के छलमत का परिणाम आना बाकी है। जी हां दोस्तों, एक यहां पर अखिलेश यादव ने सर्वे पोस्ट किया है जिसमें पूछा गया कि संपन्न हो गया घोसी का उपचुनाव, आपके मुताबिक किसके पक्ष में आएगा नतीजा। जनता ने यहां पर पहले ही नतीजा बता दिया है, समाजवादी पार्टी की जीत हो सकती है। 77% लोग यहां पर समाजवादी पार्टी के समर्थन में खड़े आए, जबकि भाजपा के समर्थन में मात्र 22% लोग ही खड़े आए। आज बताते चले यहां पर मतगणना होनी है, जो घोसी में उपचुनाव हुआ था उसमें, और नतीजे जारी किए जाएंगे। काफी दिलचस्प मुकाबला देखने को मिला इस बार घोसी के अंदर, क्योंकि इस बार भाजपा का मुकाबला सीधे तौर पर समाजवादी पार्टी के साथ में था, क्योंकि बाकी विपक्षी पार्टियों ने समाजवादी पार्टी को अपना समर्थन दे दिया। ये यहां पर दोस्तों खबर सामने निकल के आई। एक और अपडेट की तरफ बढ़ते हैं। चुनाव से पहले कांग्रेस पार्टी ने उठा लिया है काफी बड़ा कदम। इस समय की बड़ी ब्रेकिंग न्यूज सामने निकल के आ रही है। कांग्रेस मीडिया विभाग के प्रमुख पवन खेड़ा ने सभी समाचार चैनलों को बहिष्कार की चेतावनी दी है। अगर न्यूज चैनल आरएसएस बीजेपी के लोगों को टीवी डिबेट में विश्लेषक के तौर पर बिठाते रहे तो कांग्रेस पार्टी ऐसी डिबेट का बहिष्कार करेगी। ये यहां पर कांग्रेस पार्टी के मीडिया विभाग के प्रमुख पवन खेड़ा ने बड़ी चेतावनी दे दी है सभी समाचार चैनलों को बहिष्कार की। बताते चलें, संघ और मोदी के अंध समर्थक यहां पर जो राजनीतिक विश्लेषकों के तौर पर नकाब लगा करके चैनलों पर बैठते हैं, उनका यहां पर कांग्रेस पार्टी ने विरोध किया है। अक्सर ऐसा होता है जब किसी चैनल पर मोदी भक्त एंकर के साथ दो संघी विश्लेषक, एक बीजेपी प्रवक्ता बैठा होता है तो विपक्ष की तरफ से एक को बिठा करके सब उस पर टूटने की कोशिश करते हैं, जिसके कारण अब यहां पर कांग्रेस पार्टी ने गोदी मीडिया का यहां पर बहिष्कार करने की चेतावनी दे दी है। इस समय की बड़ी खबर थी। अगर आप लोग भी कांग्रेस पार्टी के द्वारा उठाए जा रहे इस कदम का समर्थन करते हैं तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। एक और बड़ी खबर बताते चलें, प्रशांत किशोर ने की है विपक्षी गठबंधन इंडिया की जमकर के तारीफ, बोले अपने गठबंधन को इंडिया कहना एक स्मार्ट कदम है। जी हाँ दोस्तों, खबर बताते चलें, विधानसभा चुनाव से लेकर के लोकसभा चुनाव तक विभिन्न दलों के लिए रणनीति बना चुके पूर्व चुनावी रणनीतिकार और वर्तमान में जन सुराज के प्रमुख प्रशांत किशोर ने विपक्षी दलों के द्वारा रखे गए इंडिया गठबंधन नाम पर अपनी प्रतिक्रिया दी है। उन्होंने इसे एक बड़ा स्मार्ट कदम बताया है और उनका कहना है कि इंडिया नाम रखने से यहां पर गठबंधन को जबरदस्त फायदा हो सकता है लोकसभा के चुनाव में। ये यहाँ पर प्रशांत किशोर की तरफ से बेहद बड़ा बयान सामने निकल के आया है। दोस्तों, एक और बड़ी खबर बताते चले आप लोगों को। हरियाणा में भाजपा के मुख्यमंत्री से महिला ने कहा, फैक्ट्री लगवा दीजिए ताकि लोगों को रोजगार मिलेगा। इस पर मुख्यमंत्री खट्टर बोले, चंद्रयान चार जाएगा उसी में तुम्हें भेज दूंगा। जी हां दोस्तों, बीजेपी के मुख्यमंत्री ने विवादित बयान दिया है, जिसके बाद इसका वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो चुका है, जिसके बाद यहां पर भाजपा की काफी जबरदस्त फजीहत हो रही है। इस वीडियो वायरल होने के बाद आम आदमी पार्टी ने निशाना साधा है। आम आदमी पार्टी ने इस वीडियो को शेयर करते हुए कहा है कि महिला का एकमात्र अपराध यह है कि उसने रोजगार सृजन के लिए एक फैक्ट्री मांगी थी। उन्होंने लिखा, ऐसे मुख्यमंत्री को शर्म आनी चाहिए, जिन्हें जनता ने सेवा के लिए चुना है वे जनता का मजाक उड़ा रहे हैं। और वहीं पूरे मामले पर यहां पर कांग्रेस पार्टी की भी प्रतिक्रिया सामने निकल के आई है। कांग्रेस ने कहा है कि सीएम खट्टर ने बिल्कुल वही किया जो बीजेपी और आरएसएस सोचते हैं। महिलाओं के लिए इन लोगों के पास कोई भी सम्मान नहीं है। भाजपा और आरएसएस में उनके लिए कोई भी जगह नहीं है। शर्म की बात है। ये यहाँ पर आम आदमी पार्टी और कांग्रेस की तरफ से प्रतिक्रिया सामने निकल के आई है और जबरदस्त तरीके से सीएम खट्टर को घेरा गया है पूरे मामले में। आप लोगों की क्या कुछ राय है, अपनी राय, महत्वपूर्ण राय जरूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में। दोस्तों, एक और अपडेट की तरफ बढ़ते हैं। आरक्षण के मुद्दे पर आरएसएस के प्रमुख मोहन भागवत ने दिया बयान, तो यहां पर आरजेडी ने जातीय गणना पर केंद्र सरकार को मनाने की दे दी है सलाह। क्या है पूरी खबर बताते चलें आप लोगों को। आरएसएस के प्रमुख मोहन भागवत ने आरक्षण के समर्थन में बड़ा बयान देते हुए कहा था कि समाज में भेदभाव मौजूद रहने तक आरक्षण जारी रहना चाहिए। इस बयान पर आरजेडी ने संघ प्रमुख को घेरते हुए कहा है कि उन्हें केंद्र से जाति जनगणना पर सहमत होने के लिए कहना चाहिए। आरजेडी के राज्यसभा सांसद मनोज झा ने कहा है कि जब मोहन भागवत आरक्षण की बात करते हैं तो मुझे लगा कि आज सूरज किस दिशा से उगाया है, क्योंकि ये अलग-अलग विचारधारा वाले लोग हैं। मुझे खुशी हुई कि कम से कम उन्होंने भारत के संविधान के अनुसार सोचना शुरू कर दिया है। ये यहाँ पर आरजेडी के सांसद मनोज झा की तरफ से बड़ा बयान आया है दोस्तों। इसके साथ ही एक और अपडेट की तरफ बढ़ते हैं।
पश्चिम बंगाल में ममता बनर्जी की सरकार और राज्यपाल में एक बार फिर से विवाद बढ़ चुका है। जी हाँ दोस्तों, सीवी आनंद बोस बोले, मुख्यमंत्री राजभवन आए और विरोध प्रदर्शन करें। खबर बताते चलें क्या है पूरा मामला। पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी और राज्यपाल सीवी आनंद बोस के बीच में विवाद दिन पर दिन गहराता जा रहा है। मुख्यमंत्री ने राज्य विधानसभा की ओर से पारित विधायकों को रोकने के विरोध में राजभवन के बाहर धरना प्रदर्शन देने की चेतावनी दी थी, जिस पर राज्यपाल ने उन्हें राजभवन के अंदर विरोध प्रदर्शन करने के लिए आमंत्रित किया है। दरअसल दोस्तों, इससे पहले मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने कहा था कि अगर राज्य सरकारों के अधिकार छीन करके संघवाद में हस्तक्षेप किया गया तो मैं राजभवन के बाहर धरने पर बैठने के लिए मजबूर हो जाऊंगी। ममता बनर्जी ने आगे कहा कि हम अन्याय बिल्कुल भी नहीं होने देंगे। बंगाल जानता है कि कैसे लड़ना है, इंतजार करें और देखें। ये यहाँ पर देख सकते हैं कि मुख्यमंत्री और राज्यपाल लगातार आमने सामने नजर आ रहे हैं। इसके साथ ही एक और बड़ी खबर बताते चलें, अपना एजेंडा बताए बिना संसद का विशेष सत्र बुलाना खतरनाक बात है। भाजपा देश में खेल रही है खतरनाक खेल। राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत की तरफ से आया है इस समय का बड़ा बयान। राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने कहा है कि मोदी सरकार ने अपना एजेंडा बताए बिना संसद का विशेष सत्र बुलाया है, जो एक खतरनाक बात है। विपक्षी इंडिया गठबंधन के गठन के बाद प्रधानमंत्री मोदी सहित भाजपा का केंद्रीय नेतृत्व लगातार घबराया हुआ है। कांग्रेस के नेता ने आगे कहा है कि भाजपा देश में खतरनाक खेल खेल रही है और दोहराया कि लोकतंत्र यहां पर खतरे में है। ये यहां पर बड़ा बयान सामने निकल के आया है राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत की तरफ से। इस समय की दोस्तों आज की तमाम बेहद बड़ी खबरें थी, मुख्य समाचार थे जो हमने आप लोगों तक पहुंचाए। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया हो तो अभी इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा इन खबरों को, मुख्य समाचारों को शेयर कीजिएगा अपने सभी दोस्तों में। चैनल पर न है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए दोस्तों आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।